अब जो भी कारिये हैं वो कौन-कौन करेंगे देखिए जरम, मिर्त्यू, वैरिहाईसी पर्मान पत्र कैसे बनेंगे इसमें समंदित ग्राम पंचायत के BDPO बनाएंगे इसके लिए गाउं के नंबरदार से तस्दीक करवानी होगी और साथी शपत पत्र देना होगा जाती पर्मान पत्र, आए पर्मान पत्र कैसे बनाए जाएंगे यह नंबरदार की तस्दीक से बनेंगे वैरिफाई BDPO ही करेंगे, बुढ़ापा पैंसन कैसे बनेगी, नंबरदार तस्दीक करेंगे और BDPO आगे की कारवाही करेंगे आवेदन BDPO के पास ही करना होगा गाउं के विकासकारिय कैसे होंगे इससे समंधित भी चूचना है कि विकास समंधी आवेदन कहां से दे सकेंगे गाउं की गली की मरम्मत से लेकर सभी विकासकारियों की पावर BDPO के पास आ गई है इसलिए उन्हें ही लिखित में एप्लिकेशन देनी होगी जिहाँ सबसे ज़्यादा अधिकार जो है वो BDPO के पास आ गए है पंचायती जमीन के ठेके की परकिरिया भी अब किसके पास रहेगी देखिए पंचायत से समंदित सभी कारिये BDPO के हवाले हैं यह परकिरिया भी वही पूरी करवाएंगे अब जो पंचायत से समंदित जो भी कारिया है उसमें सब कारिया लगभग लगभग हर कारिया BDPO के पास आ गया है और वो नंबरदार और BDPO दोनों के पास ही जाना पड़ेगा आवेधन के लिए लोगों को और वही इनका करिया करेंगे अब मैं आपको बताने वाली हूँ कि सबसे ज़्यादा पंचायते कहां बनी हैं जो नई पंचायते गठीत हुई है इन में से सबसे ज़्यादा पंचायते 18 पंचायते यमनानगर में बढ़ी है और करनाल में 12, कुरुक्षेतर में 11, नू में 8, बिवानी, पंचकुला, रिवाडी में 7-7, रोतक, सोनीपत, गुड़गाओं और महेंदरगड में 4-4 पंचायतों का गठन हुआ है फरिदाबाद, अंबाला, सिर्षा, पानिपत, फतेहबाद में 3-3, पलवल में 2, और चर्खी दादरी, हिसार, कैथल, जीन्द में एक-एक नई गरम पंचायते बनाई गए है ये थी आज की नई अपडेट, और सरपन चुनाव से जुड़ी हुई कोई भी नई अपडेट, अगर आप चाहते हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि कोई भी नई सुचना जैसे ही आती है, तभी आम आपको इन सुचनाव से आवगत करवा देते हैं, और आप हमारी वीडियो को इतना लाइक करते हैं, शेयर करते हैं और सब्सक्राइब की आपने चैनल, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद,